Hello everyone, welcome back to shape of my life. आज मैं सुबह से स्टार्ट कर चुकी हूँ। मेरा आज सुबह का क्लीनिंग रूटीन दिखाऊंगी। मैं ब्रश कर लिया हूँ, मेरा मेरा खुद का फ्रेश हो गया है, अभी घर को फ्रेश करना है। तो आप लोग व्लॉग को एंड तक देखो। अभी दो तीन दिन बीच में व्लॉग नहीं आया था क्योंकि मैंने नया फ़ोन लिया है तो कुछ प्रॉब्लम हो रहा था, इसके वजह से। पहले मैं बेडरूम को क्लीन कर लूँगी। एसी को इतना दिन कवर करके रखी थी क्योंकि ठंडी का सीज़न चल रहा था तो एसी का ज़रूरत था नहीं, तो मैं कवर करके रखती हूँ क्योंकि वाइट कलर है तो उसमें पूरा गंदे की धूल हो जाते हैं और हमारा पास में ही रोड है तो बहुत धूल आते हैं हमारे घर पे, पता नहीं क्यों। हर चीज़ रेगुलर क्लीन करती हूँ फिर भी दूसरा दिन धूल हो जाता है। तो फ्रेश हो गया है पूरा बेड, अभी मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है। घर को क्लीन करना है क्योंकि कुछ क्राफ्ट वगैरह किया था मेरे लड़की ने रात को, तो फिर घर पूरा गंदा पड़ा है, पूरा साफ़ करना है घर को। सोफ़े को ठीक करूँगी, हॉल को भी ठीक करूँगी और पूरा धूप आ रहा है आज घर पे, इतना अच्छा लग रहा है ना। अभी गर्मी पड़ गए तो सुबह सुबह एकदम धूप आ जाते हैं घर के अंदर। और मुझे घर की साफ़ साफ़ सफाई करने में बहुत अच्छा लगता है। साफ़ सफाई करने के बाद आपका मन एकदम फ्रेश हो जाता है। फ्रेश घर में आप कुछ भी करो फिर अच्छा लगता है ना। आप लोग व्लॉग को एंड तक देखना और कैसा लग रहा है मेरा व्लॉग वो भी बताना, कमेंट ज़रूर करना। आपका एक एक कमेंट मेरे दिल को खुश कर जाता है। फिर मैं नाश्ता बना लिया तब तक हस्बैंड के लिए, क्योंकि उनको शॉप में जाना है, इसीलिए पोहा बना के दे दिया था उनको। और बेटी का एग्ज़ाम ख़त्म हो गया तो वो उसके फ्रेंड्स के साथ थोड़ा बिज़ी है, क्योंकि यही टाइम है उसका माइंड फ्रेश करने का। फिर साल भर वो पूरा बिज़ी हो जाएगी। घर की साफ़ सफाई हो गई, अभी ये हॉल का थोड़ा सा झाड़ू बाकी है वो कर लूँगी मैं। फिर अभी भी थोड़ा बर्तन भी पड़ा है वो भी मैं धो लूँगी। वो लोग भी पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। मेरे फैमिली में आप लोगों को बहुत सारा वेलकम. और जो लोग भी कमेंट करते हैं उनको दिल से थैंक यू, क्योंकि इतना टाइम निकल के आप कमेंट करते हो वही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। किचन की साफ़ सफाई कर लूँगी। रात को थोड़ा बर्तन धो के सोई थी, फिर पानी का थोड़ा दिक्कत हो रहा है अभी, पता नहीं क्यों। अभी न्यू बिल्डिंग भी बना है हमारा सोसाइटी में, उसमें भी पूरा लोग भर गए, उसके वजह से हो सकता है नाइट को pani chala gya था तो मैं सुबह धो धो लिया पूरा का पूरा, देखो एकदम फ्रेश हो गया किचन। अभी थोड़ा सा हैंड वॉश कर लूँगी क्योंकि बर्तन धोने के बाद मेरा आदत है हैंड वॉश करना। दिन में कितनी बार हैंड वॉश करती हूँ कोई <laughs> गारंटी नहीं है, जब मन होता है तब करती रहती हूँ। morning routine में मेरा योगा भी आता है, थोड़ा सा मैं करती हूँ। जिस दिन जितना मूड होता है उस दिन उतना करती हूँ। दस मिनट पंद्रह मिनट जितना मन करे उतना कर लेती हूँ। कभी कभी बीस पच्चीस मिनट में हो जाता है। पूरा घर की साफ़ सफाई करने के बाद हस्बैंड चला जाता है, तब मैं आराम से करती हूँ। एकदम घर सूना हो जाता है तब अच्छा लगता है मेडिटेशन करने में। और ये ज़रूरी है, प्लीज़ थोड़ा टाइम अपने लिए भी निकालो। और मैं कहीं से सीखी नहीं हूँ, जो मैं मेरे को ठीक लगता है, जैसा ठीक लगता है वैसा मैं करती हूँ। अगर कुछ गलती हो जाए तो माफ़ कर देना प्लीज़।
और सुबह उठ के थोड़ा वार्म वाटर और उसके बाद एक गिलास पानी, दो गिलास पानी हो चुका है और एक गिलास पानी लूँगी, थोड़ा सा आलमंड लूँगी, उसके बाद मैं थोड़ा सा चाय पीऊँगी। ये नए वाले कप में पीना है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। अलग अलग कप में रोज़ पीने का मुझे बहुत अच्छा लगता है चाय। चाय में थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ा सा अदरक दिया था, थोड़ा सा चीनी बस। और पोहा बनाई थी, वही पोहा मैं चाय के साथ एंजॉय करूँगी। बहुत अच्छा तक आ चुकी हूँ मैं। Thank you for watching. पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you.